हेलो एब्रीवन वेलकम तो ओल इन वन निक्स मैं खुशी और अजब के साथ डिसक्स करने वाली है प्लास टेंड जोकाथी का चाप्टर टू फॉरस्ट एंड वाइड विसूसरी क्वेशन आंसर को तो फ्रेंड यहां पर मैं जो क्वेशन आंसर आपके साथ डिसक्स करने वा में आपके लिए आंसर लाई हूं जिससे आपको इसली उसी के कॉर्डिंग माक्स मुल सके बिकॉज इसली एक हमारा स्पोरिंग सब्सेक्ट है और आपको इसमें फ्री माक्स ऐसे लिए हैं तो आप आंसर को अगर ऐसे लिखेंगे जैसे मैंने बता रही हूं यहां पर तो चलिए देखते हमाना first question है what is biodiversity why is biodiversity important for human beings तो यहां पर होता क्या है biodiversity आप क्या समझते हैं और हम सब मानों के लिए यह इतना important क्यों है यहां पर solution को देखिए answer हमारा है first one और यहां पर two questions है और two questions याता है उसमें हम तो पॉइंट लिखेंगे तो हमारे फॉस्ट पॉइंट है उसमें है the variety of plant and animal in the world और in a particular habitat which is usually considered to be important and desirable is known as biodiversity तू जैसे कि आपको पता है कि हमारे शंसार में बहुत सारे variety के फ्लोरा इंफना है means बहुत सारे व्राइटी के आनिमल से है प्लांट जिनको अभी तक हम जानती भी नहीं है ऐसे बहुत सारे forest है उसमें प्लांट है आनिमल है जो अपने पल्टिकुलर हैविटेट में रहते हैं तो वह के कॉर्डिंग एक इंपॉर्टेंट रूल प्ले करता है तो वही हमारा बाइवडावर्शिती है second one is it is important for human beings हां यह हमारे human beings के लिए important है because along with the biodiversity from a complete web of ecological system in which we are only a part and are being dependent on this system for our own existence से यहां पर देको क्या होता है न कि बाइवर्शिटी हम human beings के लिए बहुत important है क्योंकि बाइवर्शिटी एक ऐसा मतलब एक जब तक अगर हमारा बाइवर्शिटी बैलंस नहीं तो कुछ भी life एक चिस्ट नहीं करेगी simple सी बात है अगर plant नहीं दाएंगे तो हम human beings नहीं दाएंगे विकाज हम सब अपना फूर्वीर से लेते हैं और अनिमल्स नहीं देंगे वींस हम सब इक रुस्टी के उपर इतना dependent है कि अगर हलका सा भी सब्सक्राइब कर रहे हैं पाने का हम लोग वेश्ट कर रहे हैं ठीक है पाने का हम लोग वेश्ट कर रहे हैं तो इन सभी से हमारे फ्लोरह फणा पर क्या एफक्ट पड़ता है हमें स्क्रें करना है समल एंसर है हुमोब्स कर मातTS थ्री मक्स का मैक्स द्रो मैक्स आसकता है यह वाला तो इसमें हम सब जैसी कि हमारी जो वि Dublin है हम लोग जो कुछ अच्छ can कल रही हैं वह एफेक्ट परता है वह लोग ड 했는데 कि लोग उन्हीं से खाना पिनना धोलते रहते हैं उनको वाटर जो है वह उनको फूट का सरीया है तो जब एक अंदर जाएगा तो उनकी जो लाइफ है वो इंड हो सकती है और यह हमारे की में एक्जैंपल है और हम लोग बहुत सारे ऐसे कैम कर प्रोडस का फॉर्मिशन करते है हैं जिससे हमारा जो पॉलुशन है वो काफी इंक्रीज हो रहा है तो हमारा दिखी आवे फॉर्स्ट पॉइंट है डिफॉर्स्टेशन फॉर एक्रिकल्चुर एक्स्पेंशन हम लोग क्रिश्य को आगे बढ़ाने के लिए जगा-जगा के जंगल वगारा जहां को काट रह जो प्लांट होते हैं उससे कट करके भाब खेती करते हैं चले जाते हैं वहां से घुल्सर प mm तो यहां पर देखो हम अगर किसे भी पल्टिकुलर पेस्ट करना तो हमें वहीं पर करना चाहिए ऐसे सिफ्टिंग कल्टिविशन करेंगे अगर हम सब तो कितने सारी सब्सक्राइब करते हैं वहां उसके लिए भी हम लोग बहुत कम रहते हैं तो इसलिए हमें उन्हें कट करने पड़ते हैं डैंस बनाने के लिए माइनिग के लिया करते हैं कि यहां पर कही ला तो नहीं है यहां पर कहीं कहीं मैं पर निहीं है कको कहीं खे ऐसे पैसे अधिक करते हैं यह मइनिग होँए है सेक्टिमन बारा है काफी इंप्रॉर्टेंट नीखिश्ञा निजे सants इंडिया तो जितने हमें आपको बचाने के लिए क्या किया उन्होंने तहीं बताना है उन्हें डिस्क्राइब करना है यहां पर फॉस्ट आप देख भूगे तिनिये हमारा चिप को मुवमिंट का है अगर आपको पेड़ कातना है तो पर हमें पाटना पड़ेगा ठीक है यहां पर चिपकु मुवमेंट का इमेज है जो सुंदर लाल बहूरा को तरह चलाया गया था नेक्स हमारे यह यह शर्ज का टाइगर रिजर्व वाला है और फिर यह नेक्स्ट इमेज हमारे हमने हमालय पर जाकर जो प्लांटेशन किया था और यहां पर देखिए हमारी जो फिप्ति मैसे इसमें देखिए शुंदर लाल बहुड़ा गले लगी हुए तो यही थे वो जोन ने चिपकु मुवमेंट जो है वो चलाया था यहां पर देखिए हमारा यह क्वेशन मैक्सिमम पाइब लाइफ प्रोटेक्शन एक इन मैनी एडियास विलिजर्स देंसब और प्रोटेक्टिंग हैविटेड एंड प्रिजेक्टिंग गवर्मेंट इंवाल में सिंपल सी बात हुद दने कि हमें फॉरेस्ट वरा कर देते हैं जिकने भी आनिमाल्स होते हैं हमारे वाइड लाइफ इसके लिए उन्होंने ऐसे आवाद उठाई थी कि हमें इनी शेप करना चुई है तो गवर्मेंट के जो भी इंवाल्मेंट थी उनको रिजक्ट किया था कि उनको मुमीन्स उनका अपोस्ट किया था जिससे वाइड लाइफ जो है वो एक जिस्टर करी प्रोग्राम तो इन जोंड़ा थिएस पड़ेच्ड है अफ ज्रीएस पाइए था हने उनवाड़ावाजस्थान है यह पॉस्ते स्टेळ था जिसने प्रोग्राम को लांच किया था थ्ट इसम्हारा जो हैँए स्टेवाज है इन वे शे कंग्रील गलिजर्षां इन दी इनको बडहावा दिया यहां पर दिखो क्या होता है ना कि अनुवर डिस्टिक है वहां के फाइब विलिजर्स ने डिक्लियर कर दिया था जो ट्वैल हंड़ेड एक्टेयर लैंड फॉरेस्ट एडिया का उसको सेप किया था वह था वैरत देव ड़काव संचुरी ठीक है तो यहीं इसी एडिया के यहां पर पेर से खड़े हो जाओ यहां पर शुंदर लाल बहुरादवा चलाए गया था वहां के नेटिफ पेपल्स जो थे उन्हों ने यह मुविंट किया था खजुरी डिस्टिक्ट थी अरस्थान की वहां पर यह मुविंट हुआ था और फिप्ट पॉइंट में लिख सकते यह प्लांटेशन वाला जो हिमाले पर प्लांट किया गया है ठीक है डिफॉर्टेशन को बचाने के लिए हमारा फिप्ट माइंट हो जाएगा फ्रेंस तो हमारा फिप्ट प्रेशन है राइट नोट और प्रैक्टिस तूवर्ड कंजर्बिंग फॉरेस्ट एंड लाइफ प्रटेक्शन एक्ट जो था वह इंपलेमेंट किया गया था मींज एक्ट लाएग गया था वाइड लाइफ के लिए लिए इसमें और प्रोटेक्टिंग स्पेसिफिक हैमीट अलाओ ठीक है तो इसमें क्या होता है जो ब् gewoon घृवत होता है ना वह उनके बहुत यहां पर प्रोटेक्ट करने के लिए यह एक्ट लाया गया था अनिस्ट ऑफ वाइल लाइफ इस्पसीज डाइट है टो फ्रोटेक्ट वास प्रग्रिस्ट एंड हंटिंग इस आनिमल वस अगेंस्ट लॉव देखों यहां पर एक लिस्ट लाई गई जो भी हमारे जो आनिमल स्थे बड्स थी वाइल लाइफ इस्पसीज में उन्हें प्रोटेक्ट करते किया जाएं वह एक्स्टिंट हो रहे थे उनकी देथ हो रही थी तो इस एक्ट के तुरू उनका शिकार करना मींस जो लोग हैं हंटिंग पर जाते हैं वह इस लौकी अगेंस्ट हो गया नेशनल एंड वाइल लाइफ सेंचुरी जो प्रोटेक्ट इंडेंजर श्री तो बहुत सतर स्टेट में नेशनल पार्ग और वाइल लाइफ सेंचुरी जो हैं उनका सेट अप किया गया मींस वह बनाया गया जिससे जो इन्देंजर स्पीसिज य। घान्रि ऑजली सेमें अंदर द प्रोटेक्टेड इस्पीस उस टाइम पर कापे सारे इंसेक्ट जो है वो भी गयाब हो रहा है तो उनके लिए भी इनसेक्ट इस्पीस को सेब करने के लिए एक लिस्ट बनाए गई थी बटरफ्लाइस मोट्स बैटर्स ड्रेगन फ्लाइस इविन शल्टें प्लांट्स प्लांट है वो सभी थे फिर हमारा नेक्स्ट मॉइंट है प्रोजेक्ट टाइगर वह इनिशेटर इन 1973 बाइदी गवर्मेंट ऑफ इंडिया तो प्रोटेक्ट टाइगर 1973 में ऐसी कंडिशन आगी हमारे इंडिया में कि हमें टाइकर को भी कंसर्व करना पड़ा वनना आने आप दी मोस्ट वेल पब्लिश्ट वाइलाइफ कंपेणियन इन दी वर्ड यह हमारे वर्ड में काफी ज्यादा पब्लिश्ट हुआ था कि काफी फेमस हुआ था कि हमें आप जो टाइगर था उन्हीं कंजर्ब करना था शेप करना था लेक्टिग और रूफ टॉफ टूफ तो कंपेणियन इन दी वर्ड यहां से हमारा यह वैल तक यह रॉंग है में समारा कंपेणियन इन दी वर्ड तक ही इसका राइट आंसर है ओके यह लास्ट किस ट्री लाइन आप कट कर दोगी केवल हमें लिखना है इस वन आप दी मोस्ट वेल पुब्लिश्ट वाइल तो फ्रेंड अगर आपको इसका पीडियाफ से जोइन करें हमारे टेलेग्राम ग्रूब को और मिल से है नेक्स्ट वीडियो में किल देन बाई राधे राधे लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है